नमस्कार, मैं Abhishek Pandey और आप देख रहे हैं News24bite. Bihar में पंचायत चुनाव खत्म होने के साथ साथ Vidhan Parishad चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज हो गई है। चुनावी मैदान में उतरने वाले संभावित प्रत्याशी अपने दल के नेताओं के समक्ष अपनी मजबूत दावेदारी पेश करने में लगे हुए हैं। बता दें, बिहार में अगले कुछ समय में Vidhan Parishad की खाली 24 सीटों पर चुनाव होने वाले हैं, जिसको लेकर सिटिंग कैंडिडेट समेत अन्य लोग अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। इस बार पूर्वी चंपारण में जिला परिषद चुनाव के बाद जिले की राजनीति में बड़ा परिवर्तन देखने को मिला है। इसका फायदा सीधे तौर पर विपक्षी दल यानी राजद कांग्रेस को मिला है। Vidhan Parishad चुनाव में भी यह उलटफेर देखने को मिल सकता है। राजद इस बार काफी सोच समझकर बेदाग व हर तरह से सक्षम चेहरे पर दांव लगा सकती है। बता दें, Bihar Vidhan Parishad में इस समय इक्यावन सदस्य हैं, जबकि कुल सदस्यों की संख्या पचहत्तर है। पिछले वर्ष जून में ही चौबीस सीटें खाली हो चुकी हैं। पंचायत चुनाव में देरी के कारण इन सीटों को अभी तक नहीं भरा जा सका है। इस बार एमएलसी चुनाव में एनडीए और राजद के बीच सीधा मुकाबला होगा। बताया जाता है कि महागठबंधन में सीटों को लेकर अब तक कोई भी बात नहीं बन पाई है। राजद अपने दम पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहा है। वहीं Vidhan Parishad की पूर्वी चंपारण इस बार हॉट सीट मानी जा रही है। पूर्वी चंपारण में जिला परिषद चुनाव के बाद जिले की राजनीति में अजीब परिवर्तन देखने को मिला है। सत्ता पक्ष के समर्थन से महागठबंधन का उम्मीदवार जिला परिषद अध्यक्ष चुन लिया गया है। इसके बाद अब Vidhan Parishad की सीट को लेकर भी तरह तरह की चर्चाएं शुरू हो गई हैं। वहीं तेजस्वी यादव पिछली गलती को न दोहराते हुए इस बार कैंडिडेट का चयन पूरी तरह से ठोक बजाकर करेंगे और हर तरह से सक्षम उम्मीदवार और साफ सुथरे चेहरे को ही चुनाव मैदान में उतारेंगे। पूर्वी चंपारण सीट पर राजद की तरफ से कई नामों की चर्चा है। उनमें पूर्व विधायक बबलू देव, महेश्वर सिंह व पप्पू दुबे शामिल है। कई लोगों ने तो अपनी तैयारी शुरू कर दी है, लेकिन जैसे जैसे समय नजदीक आ रहा है, एक नया और बेदाग चेहरे का नाम तेजी से चर्चा में है। वो नाम है मोतिहारी के शिक्षाविद आलोक शर्मा का। जानकारी के अनुसार आलोक शर्मा भीतर ही भीतर तैयारी में जुटे हैं। बता दें, आलोक शर्मा बेदाग व साफ छवि के हैं। काफी लंबे समय से सामाजिक व शिक्षा के पेशे से जुटे हैं। विवाद से कोई नाता नहीं होने की वजह से जिले के राजद विधायक व पूर्व विधायकों को भी इनके नाम पर ऐतराज नहीं है। यूं कहें कि अंदर ही अंदर उन्हें समर्थन मिल रहा है। मोतिहारी के पूर्व सांसद व वर्तमान में राज्यसभा सदस्य व लालू परिवार के काफी करीबी डॉक्टर अखिलेश सिंह का भी आलोक शर्मा को खुला समर्थन है। ऐसे में इनकी दावेदारी काफी मजबूत हो जाती है। हाल ही में संपन्न हुए जिला परिषद चुनाव में महागठबंधन प्रत्याशी की जीत में अहम भूमिका निभाने के बाद आलोक शर्मा Vidhan Parishad सीट के लिए विपक्ष के एक मजबूत दावेदार के रूप में उभरे हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार उनका टिकट मिलना पक्का माना जा रहा है। बता दें, Vidhan Parishad की पूर्वी चंपारण सीट पर 2015 में बीजेपी के बबलू गुप्ता चुनाव जीते थे। उन्होंने राजद प्रत्याशी कलावती देवी को हराया था। एक बार फिर से चुनाव का बिगुल बजने वाला है। संभावित प्रत्याशी भीतर ही भीतर चुनावी तैयारी में जुटे हैं, लेकिन इस बार की लड़ाई बीजेपी के लिए आसान नहीं दिखती है। Bureau report, news 24 bite.